हेलो गाइज, आज आपको मैं दिखाने वाला हूं जब आप लोग कोई नया प्लांट नर्सरी से परचेज करते हो तो आपको उसे नर्सरी वाले पॉलीथीन बैग में से या फिर गमले में से निकाल के नए गमले में कैसे ट्रांसप्लांट करना होता है। तो आज मैं जिस नर्सरी पर खड़ा हूँ यहाँ पे कुछ प्लांट्स जो हैं वो दूसरे गमले में शिफ्ट किए जा रहे हैं एक कस्टमर के लिए। तो आज मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको ढंग से प्लांट रिपोर्ट करना चाहिए ताकि आपको जो प्लांट है वो मरे ना और अच्छे तरीके से ग्रो हो। मैं आपको बताऊंगा सॉइल आपको कौन सी यूज़ करनी चाहिए और कुछ सीक्रेट टिप्स भी हम जानेंगे जो कि बहुत यूज़फुल होती हैं प्लांट को बचाने के लिए और जल्दी ग्रो करवाने के लिए। तो आइए देखते हैं। तो ये देखिए, ये जो यहाँ पे आपको सारे प्लांट्स दिख रहे हैं ये एक, एक कस्टमर के प्लांट है और इनको अभी ऐसे वाले पॉट में शिफ्ट किया जाना है। तो सबसे पहले आप ये देखिए, इसमें कुछ ये फ्लावरिंग वाले प्लांट्स भी हैं जो कि डेहलिया है और यहाँ पे भी कुछ फ्लावरिंग वाले प्लांट्स हैं और ये कुछ चाइना पाम यहाँ पे रखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ एरिका पाम्स है। तो काफ़ी सारे डिफरेंट वैरायटी के प्लांट इन्होंने परचेज़ करे हैं कस्टमर ने। सबसे पहले आप ये देखिए, जो एक गमला यूज़ कर रहे हैं ये एक मिट्टी का गमला है और इसमें नीचे इन्होंने इसका जो होल है उसको ये टूटे हुए गमले के पीछे से कवर कर दिया है ताकि वो मिट्टी से ब्लॉक ना हो जाए और गमले में से जो एक्स्ट्रा पानी है वो ठीक तरीके से जो है वो बाहर निकलता रहे, उसका जो एडिशनल वाटर है। उसके बाद देखिए इन्होंने जो एक प्लांट लिया है, इसमें इसके जो रूट्स है उसको इन्होंने तोड़ा नहीं है, डायरेक्ट जो रूट बाउल है, जो रूट बॉल है वो गमले में रख के उसको हल्का सा प्रेस कर दिया है ताकि उसकी जो रूट्स हैं वो थोड़ी सी ढीली हो जाएं। और उसके बाद इन्होंने इसमें साइड से नॉर्मल जो सॉइल है वो भर दी है। अभी हम बात करेंगे कि सॉइल ये कौन सी यूज़ कर रहे हैं। ये भी एक अच्छी दूसरी तरीके की सॉइल है। और साथ में देखिए एक इन्होंने लकड़ी की स्टिक की मदद से चारों तरफ से जो मिट्टी है उसको प्रेस कर दिया है नीचे ताकि इसमें जो मिट्टी में एयर बबल्स हैं वो ना रहें। और उसके बाद देखिए थोड़ी सी इन्होंने ऊपर से इसमें वर्मी कंपोस्ट ऐड कर दी है ताकि जो इसमें जो न्यूट्रिएंट्स है वो भी मेंटेन रहे और हमारा जो प्लांट है वो अच्छे तरीके से ग्रो होता रहे। चलिए एक प्लांट और देखते हैं। तो देखिए टूटे हुए गमले के पीसीज हैं, इन्होंने इस गमले को बंद कर दिया है, सॉरी इसका जो होल है उसको कवर कर दिया है और उसमें भी ये जो मिट्टी है वो हाफ भर रहे हैं। पूरी मिट्टी आपको नहीं भरनी, आपको हाफ ही मिट्टी भरनी है गमले में। और ये एक इन्होंने जेरेनियम का प्लांट है ये, तो जेरेनियम का प्लांट भी काफ़ी अच्छा प्लांट होता है, पूरे साल ये फ्लावरिंग करता रहता है और जल्दी मरता भी नहीं। तो इसको भी इन्होंने बिल्कुल सेंटर में लगाया है। जब भी आप कोई प्लांट लगाएं आपको ये ध्यान रखना है कि प्लांट बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए, कॉर्नर में नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो प्लांट्स है उसकी रूट्स को ग्रो होने के लिए अच्छी जगह नहीं मिलती। अगर आप सेंटर में लगाते हो तो ओवरऑल जो उस प्लांट की रूट्स हैं वो गमले में इक्वली फैलती हैं और हमारा जो पौधा है वो अच्छे तरीके से ग्रो होता है। तो चलिए अभी जो बाकी जो प्लांट्स हैं उनको भी ये इसी सेम मेथड से ही शिफ्ट करने वाले हैं। तो गाइस चलो अब बात करते हैं मिट्टी के बारे में। तो जो मिट्टी आपको दिख रही है नॉर्मल खेत की मिट्टी नहीं है, ये है नदी की मिट्टी। इसको बोला जाता है पांगी। नदी में आप सभी को पता होगा कि जो सैंड है, जो रेता होता है वो मिलता है, लेकिन ये रेत नहीं है, सैंड ये नहीं है, इसको पांगी बोलते हैं। तो ये इसमें क्या होता है, इसमें कुछ मिट्टी भी मिक्स होती है और इसमें रेत भी होता है। तो इसके बेनिफिट ये होते हैं कि जब भी हम इसमें कोई प्लांट लगाते हैं तो प्लांट में जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो भी बहुत ईजिली ड्रेन आउट हो जाता है और जो नदी के जितने भी अच्छे न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो भी इसी मिट्टी में होते हैं, इसको पांगी बोलते हैं। तो अगर किसी के शहर के आसपास कोई नदी है तो आप सभी को पता होगा कि पांगी किसको बोलते हैं। अगर आपके शहर के आसपास नहीं है कोई नदी तो आप लोग जो आपके शहर में कंस्ट्रक्शन शॉप है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन मटेरियल मिलता है, जैसे कि ब्रेक्स और जो पत्थर होते हैं, जो सीमेंट होता है, जो वहाँ पे सामान मिलता है, आपको उसकी शॉप पे जो पांगी है वो बहुत ईजिली मिल जाएगी। तो आप उसकी शॉप से जाके पांगी परचेस कर सकते हो। और खाली पांगी में आपको नहीं लगाना, पांगी में आपको मिलानी है वर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप गोबर की खाद भी मिला सकते हो, क्योंकि उसके बेनिफिट ये होते हैं कि पांगी में जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो काफ़ी नहीं होते प्लांट की ग्रोथ के लिए। हमें कुछ एडिशनल न्यूट्रिएंट्स भी मिलाने पड़ते हैं, जैसे कि एन पी के, कैल्शियम, मैग्नीशियम, काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो वो आपको गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट से मिल जाएंगे, वो आपको मिलानी है इसमें। तो ये जो आपने अभी सभी प्लांट्स देखे ये इसी तरीके से लगाए जा रहे हैं। और, और अगर आपको अपने सॉइल को अच्छा बनाना है तो आप लोग वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद तो मिला ही रहे हैं, साथ ही साथ आप उसमें थोड़ी सी नीम खली, सरसों की खली और थोड़ा सा उसमें आप एन पी के नाइनटीन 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 भी मिला सकते हैं। उसके आपके, उससे आपके जो प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ है वो अच्छी चलेगी। सो गाइज, अगर आपको नॉलेज और ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको भी लाइक और शेयर कर दीजिए, और इस तरह की वीडियोस और रेगुलरली देखने के लिए मुझको भी सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और गाइज, अब बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो में। Till then take care, bye bye, नमस्कार। पेड़ पौधे लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बनाए रखिए।